Hi students, I am Deepak Rajoria. Welcome to my channel Focus Classes. Students, अभी जो क्वेश्चन लेके आया हूँ linear equations in two variable से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर 2। इसमें हम लोगों को बोला है solve two x plus three y equal to eleven and two x minus four y equal to minus twenty four and hence find the value of m for which y equal to m x plus three. Means यहाँ पे हम लोगों को दो लीनियर इक्वेशंस दे रखी हैं, उन्हें सॉल्व करने के लिए हम लोगों को बोला है। फिर उसके बाद में हम लोगों को m की वैल्यू फाइंड करनी है, जो कि m इस इक्वेशन के अंदर आता है y equal to m x plus three. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे, x और y की वैल्यू निकालेंगे और x और y की वैल्यू को इस इक्वेशन के अंदर पुट करेंगे और यहाँ से m फाइंड कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और हम लोगों को जो फर्स्ट इक्वेशन दे रखी है वो कितनी है, two x plus three y equal to eleven. मान लिया कि इक्वेशन नंबर वन है। दूसरी इक्वेशन है two x minus four y equal to minus का ट्वेंटी फोर और ये इक्वेशन नंबर टू। अब क्योंकि सब्स्टिट्यूशन मेथड से करना है तो क्या करेंगे, एक इक्वेशन से हम लोग एक वेरिएबल की वैल्यू डिफाइन करेंगे, फाइंड करेंगे और उस वैल्यू को हम लोग दूसरी इक्वेशन के अंदर पुट करेंगे। तो चलिए इक्वेशन नंबर वन से करते हैं हम लोग। सो इक्वेशन नंबर वन क्या दे रखी है, that is two x plus three y equal to eleven. किसकी वैल्यू निकाल रहे हैं, y की वैल्यू निकाल लेते हैं। सो टू एक्स को ट्रांसपोज कर देते हैं। So three y equal to eleven और इसको ट्रांसपोज करेंगे तो माइनस में जाएगा, सो माइनस टू एक्स, या फिर y equal to eleven minus two x. अब देखो थ्री को भी ट्रांसपोज कर रहे हैं तो थ्री क्या कर रहा था, मल्टीप्लाई, तो ट्रांसपोज करने पर डिवाइड करेगा। सो ये क्या किया हम लोगों ने, y की वैल्यू निकाल दी है इन टर्म्स ऑफ x और इसको नेम दे दिया इक्वेशन नंबर। अब हम लोग क्या करेंगे, इस y की वैल्यू इक्वेशन नंबर टू में रखेंगे, क्योंकि वन से तो ये वैल्यू निकाली है हम लोगों ने, तो किस में रखना है, अब हमें टू में रखते हैं। So so on putting the value of y in equation number two रख देते हैं। सो है क्या, टू एक्स माइनस फोर और y के प्लेस पे क्या रख देना है, eleven minus two x upon three and this equal to minus का ट्वेंटी फोर। अब हम लोग देख रहे हैं इधर साइड में कितने टर्म्स हैं, टू टर्म्स हैं, राइट। और इस टर्म के अंदर जो डिनोमिनेटर है वो कितना है, थ्री। सो क्या कर रहे हैं अभी हम लोग, ये डिनोमिनेटर ख़त्म करने के लिए थ्री से बोथ द साइड्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं। सो थ्री से जब इसको मल्टीप्लाई किया जाएगा तो टू का मल्टीप्लाई थ्री में किया तो सिक्स एक्स हो गया माइनस, जब थ्री का मल्टीप्लाई इस टर्म में करेंगे तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तब बचेगा क्या, four into eleven minus two x equal to, और जब थ्री का मल्टीप्लाई इस साइड में करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का सेवेंटी टू। ठीक है, फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं।
So this is six x minus four का मल्टीप्लाई किया तो माइनस फोर्टी फोर, माइनस फोर का मल्टीप्लाई माइनस टू एक्स में करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और फोर टू जा eight x and this equal to minus का सेवेंटी टू। अब देखो six x and eight x दोनों पॉजिटिव हैं, कितना हो गया fourteen x minus forty four and this equal to minus का सेवेंटी टू। अब हमें तो x की वैल्यू निकालनी है ना यहाँ से, तो क्या करें इसको ट्रांसपोज कर दें। So fourteen x equal to minus का सेवेंटी टू और इसको ट्रांसपोज करेंगे तो पॉजिटिव होगा प्लस का फोर्टी टू, ठीक है। अब हम लोग क्या करें फोर्टीन एक्स, अब हम लोग क्या देख रहे हैं, this is negative number, this is positive number. तो जब भी कभी ऐसा केस हो तो क्या देखते हैं, दोनों में से बड़ा कौन, और जो बड़ा होता है उसका साइन लगाइए और बड़े में से छोटे को माइनस कर दीजिए, ठीक है। सो सेवेंटी टू में से फोर्टी फोर को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट, राइट। हमें तो x चाहिए तो फोर्टीन को भी ट्रांसपोज कर देते हैं। सो माइनस का ट्वेंटी एट अपॉन फोर्टीन, डिवाइड किया तो कितने time, two time. So x equal to कितना निकल के आ जाता है माइनस का टू। अब x की वैल्यू को हम लोग पुट करेंगे किस इक्वेशन में, इक्वेशन नंबर थ्री में। So on putting x in equation number three, ठीक है। सो x की वैल्यू को हम लोग इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर रहे हैं। सो y इक्वल टू देखो इलेवन माइनस टू और x के प्लेस पे हम लोगों ने रख दिया माइनस का टू, अपॉन में क्या है थ्री। सो इसको फर्दर सिंप्लीफाई करें तो इलेवन माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, ये हो गया फोर अपॉन थ्री, तो y इक्वल टू कितना निकलता है देखिए फिफ्टीन अपॉन थ्री, और फिफ्टीन अपॉन थ्री का मतलब फाइव। सो y की वैल्यू हम लोगों ने यहाँ से निकाली जो कि कितनी निकली फाइव निकली। Therefore x equal to minus two and y equal to five is the answer of this question. But यहाँ पे हम लोगों को एक और चीज़ फाइंड करनी है, द वैल्यू ऑफ m, ठीक है। सॉल्व तो करना ही था, अभी हम लोगों को m की वैल्यू भी फाइंड करनी है जो कि कहाँ से निकलेगी, इस इक्वेशन से निकलेगी, ठीक है। सो वी हैव, हम लोगों के पास क्या है, ये इक्वेशन है और ये इक्वेशन क्या है y equal to m x plus three. So on putting the value of x and y in this equation, so y के प्लेस पर रखा हम लोगों ने फाइव इक्वल टू m, x कितना है that is minus two plus three. Simplify करते हैं, फाइव इक्वल टू माइनस का हो गया m minus two m plus three. अब देखो टू एम को इधर ट्रांसपोज कर दो, फाइव को इधर ट्रांसपोज करेंगे क्योंकि नेगेटिव है तो जब इसको इधर ट्रांसपोज करेंगे तो ये पॉजिटिव हो गया और ये क्या हो जाएगा नेगेटिव। सो माइनस फाइव plus three, ठीक है। सो इसको लिख सकते हैं two m equal to minus five plus three कितना होगा, माइनस का two. So m equal to minus का टू अपॉन टू, जो कि कितना निकल आया, माइनस का वन, और ये हम लोगों का दूसरा आंसर है। आई होप स्टूडेंट्स क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो अगर समझ आ गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दें। मैं फिर से आता हूँ एक नए वीडियो के साथ में। Till then keep learning and thank you for watching this video.